Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
आग बुझाना काफी मुश्किल काम होता है, जिसके लिए हमारे फायर फाइटर्स हमेशा तैयार रहते हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर भी हम आपको कुछ ऐसे ही गैजेट्स दिखाने वाले हैं जो कि आग बुझाने के लिए बेहद यूजफुल रहेंगे। तो शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की, लेकिन उससे पहले रहेगी आपसे रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Number 10, IFEX shotgun. आग को बुझाने के लिए ज्यादातर लोग पानी का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन पानी की एक खास बात यह होती है कि जितने एरिया में पानी गिरेगा उस जगह तो आग बुझ जाती है, लेकिन उसके अगल बगल लगातार आग जलती रहती है। यानी कि पानी कितने सरफेस एरिया को कवर कर रहा है ये बहुत ज्यादा मायने रखता है आग बुझाने के लिए। तो दोस्तों इसी technology को देखते हुए खासतौर पर बनाया गया है इस तरीके के गैजेट को, जो कि एक शॉटगन मॉड्यूल पर काम करती है। इसकी खास बात यह होती है कि इसमें पानी को 400 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से डिस्चार्ज किया जाता है, जिससे कि पानी का सरफेस एरिया काफी ज्यादा बढ़ जाता है और पानी की छोटी छोटी बूंदें आग को बुझाने का काम करती हैं। तो ये technology काफी हद तक कारगर रहती है आग को बुझाने के लिए, जो कि कम पानी का इस्तेमाल करके आग को बुझा सकती है। तो दोस्तों इस technology के लिए एक लाइक तो बनता है और हमारे फायर फाइटर्स के पास इस तरीके का गैजेट होना ही चाहिए। Number 9, EMI controls fire fighting robot. आग बुझाना हमेशा से काफी रिस्की काम रहा है और दोस्तों इस काम को करने के लिए बहुत सारे फायर फाइटर्स अपनी जान पर खेलकर ये काम करते हैं, लेकिन इसकी जगह पर इस्तेमाल किया जा सकता है इस तरीके के रोबोटिक फायर फाइटर को, जो कि आग बुझाने का ये काम बड़ी ही आसानी से और एकदम रिस्क फ्री तरीके से कर सकता है। इस रोबोट में आपको छोटी छोटी काफी सारी नोजल्स देखने को मिल जाती हैं और साथ ही इसमें पीछे की तरफ एक छोटा सा फैन लगा होता है और जब भी इससे पानी को स्प्रे करना होता है तो ये पीछे की तरफ लगा हुआ प्रोपेलर तेजी से घूमता है, जिससे कि पानी की छोटी छोटी बूंदें एक मिस्ट के रूप में सामने की तरफ जाती हैं, जो कि आग बुझाने के लिए बेहद कारगर रहेंगी। इस रोबोट में टारगेट कूलिंग का भी ऑप्शन दे रखा होता है, जिसमें कि आपको पानी का एक होस पाइप अलग से देखने को मिलेगा, जिसे कि आप कंट्रोल कर सकते हैं और जहां पर आप पानी डालना चाहते हैं वहां पर इसे टारगेट भी कर पाएंगे। तो काफी कमाल के ऑप्शन देता है ये रोबोट, जो कि हमारे फायर फाइटर्स के लिए बड़ा ही यूजफुल होने वाला है। Number 8, big mobiler gross ventilator. आग बुझाने के तरीके देखे जाएं तो आज भी काफी ज्यादा ट्रेडिशनल से होते हैं, जिसमें कि पानी की मदद से आग को बुझाया जाता है। लेकिन आजकल की technology day by day advance होती जा रही है, जहां पर कम पानी में आग बुझाना भी एक अपने आप में चैलेंज है। तो वहां पर इस्तेमाल किया जा सकता है इस तरीके के सिस्टम को, जो कि खास तौर पर ऐसे ही काम के लिए बनाया गया है। दोस्तों इसमें आपको एक पावरफुल सा फैन देखने को मिल जाता है, जो कि साइज में काफी बड़ा लगेगा और जब भी आप इसे ऑन करेंगे तो आपको इससे काफी तेज साउंड सुनाई देगी, यानी कि इसके प्रोपेलर्स बहुत तेजी से मूव करते हैं, जो कि आग बुझाने के लिए बनाए गए हैं। और जैसे ही इससे पानी को कनेक्ट कराया जाता है तो ये पानी की छोटी छोटी बूंदें मिस्ट के रूप में थ्रो करता है, जो कि आग बुझाने के लिए बेहद कारगर रहती हैं। यानी कि पानी का सरफेस एरिया बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और वो जिस भी सरफेस पर जाकर बैठेगा वहां पर आग तुरंत ही बुझ जाती है। तो काफी कमाल की technology दे रखी है, जो कि कम पानी में आग को बुझाने के लिए कारगर है। तो इस तरीके की सिस्टम को इस्तेमाल किया जाता है खासतौर पर इंडस्ट्रीज वगैरह में, जहां पर आग लगने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं।
Number 7, auto fireman. दोस्तों आजकल गाड़ियों में सीएनजी का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिससे कि कार में आग लगने की घटनाएं बहुत ज्यादा सुनने को मिल जाती हैं। यानी कि सीएनजी फ्लेमेबल होती है और गाड़ी में अगर उसका लीकेज हो जाए तो बहुत हद तक चांसेस होते हैं आग लगने के। तो ऐसे में गवर्नमेंट सजेस्ट करती है कि आप भी अपनी गाड़ी में फायर एक्सटिंग्विशर रखें जो कि आग बुझाने में आपकी मदद करेंगे। लेकिन अगर आप थोड़ी सी एडवांस technology पिक करना चाहते हैं तो इस्तेमाल कर सकते हैं आप इस तरीके के छोटे छोटे सेंसर्स को, जो कि कार के इंजन कंपार्टमेंट या फिर सीएनजी कंपार्टमेंट में इंस्टॉल कर दिए जाते हैं। इसकी खास बात यह होती है कि ये जैसे ही स्मोक डिटेक्ट करते हैं या फिर टेम्परेचर बहुत ज्यादा हाई चला जाता है कंपार्टमेंट का, तो ऐसे में ये खुद ब खुद एक्टिवेट हो जाएंगे और फायर एक्सटिंग्विशर की तरह काम करने लगेंगे। यानी कि आग बुझाने का काम ये स्वयं ही कर सकते हैं, जिससे कि ये सिस्टम पूरी तरीके से ऑटोमेटेड रहता है। तो दोस्तों इस तरीके के सिस्टम को आप भी इंस्टॉल करवा सकते हैं अपनी कार में, और अगर आप भी एक सीएनजी कार ओनर हैं तो ये गैजेट आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। Number 6, trailer deck gun. बड़े बड़े जो इंडस्ट्रियल एरियाज होते हैं वहां पर आग बुझाना काफी मुश्किल काम होता है और जनरली ऐसी जगहों पर छोटे मोटे तालाब भी बना दिए जाते हैं जिसमें कि हमेशा पानी भर कर रखा जाता है और आग लगने की स्थिति में पंप से उस पानी को खींचकर आग बुझाने का काम किया जा सकता है। तो वहां पर इस्तेमाल किया जाता है कुछ इस तरीके के सिस्टम को, जिसे कि ऐसी जगह पर इंस्टॉल कर दिया जाता है जहां पर वाटर रिसोर्सेज अवेलेबल रहे और इसमें लगे पंप्स पानी को खींचने का काम करते हैं और एक पिकअप ट्रक में इसके नोजल्स को इंस्टॉल किया जाता है जो कि पानी के छिड़काव के लिए बने रहते हैं। इन दोनों ही नोजल से काफी हाई प्रेशर में पानी को रिलीज किया जाता है जो कि आग बुझाने का काम करेगा। इस चीज का इस्तेमाल ज्यादातर इंडस्ट्रियल एरियाज में किया जाता है जहां पर बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज होती हैं और वहां पर आग लगने के चांसेस भी बहुत ज्यादा होते हैं। तो इस तरीके के सिस्टम की मदद से आग को बुझाने का काम बड़ी ही आसानी से किया जा सकेगा। Number 5, elite fire. आग बुझाने के लिए फायर एक्सटिंग्विशर्स का इस्तेमाल तो किया ही जाता है, लेकिन बहुत सी जगह ऐसी होती हैं जहां पर इसे इस्तेमाल करना पॉसिबल नहीं होता। जैसे कि अगर काफी ऊंचाई पर आग लग गई है जहां पर पहुंचना पॉसिबल नहीं है, जैसे कि ट्रांसफार्मर्स वगैरह, तो वहां पर आग बुझाने के लिए आप इस तरीके की बॉल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस बॉल के अंदर जो मटेरियल भरा होता है वो आग बुझाने का काम करता है और जैसे ही ये बॉल आग के संपर्क में आती है तो काफी तेजी से ब्लास्ट हो जाएगी, जिससे कि अगर आसपास आग लगी है तो वो इसकी मदद से आसानी से बुझ जाएगी। इस तरीके की बॉल्स का इस्तेमाल घरों में भी किया जा सकता है। अगर आग लग जाती है तो बस इस बॉल को थ्रो करके आप पीछे हट जाइए, जिसके बाद ये तेजी से ब्लास्ट होगी और आग बुझ जाएगी। तो काफी कमाल की ये technology देखने को मिलती है जो कि एकदम रिस्क फ्री तरीके की होती है। यानी कि आग बुझाने के लिए आपको आग के पास नहीं जाना पड़ेगा, बस दूर से थ्रो करके ही काम चल जाता है। वहीं दोस्तों आप इसे वहां पर इंस्टॉल कर सकते हैं जहां पर आग लगने के चांसेस होते हैं और आग लगने की किसी भी कंडीशन पर यह खुद ब खुद ही ब्लास्ट हो जाएगी, जिससे कि आग बुझ सकती है। तो काफी कमाल की ये technology देखने को मिली है, जिसके लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों। Number 4, multiscope reuse robotic fire fighter.
आग बुझाने का काम हमारे फायर फाइटर्स अपनी जान पर खेल कर करते हैं, जिसमें कि बहुत ज्यादा रिस्क होता है। इस रिस्क को कम करने के लिए इस तरीके के रोबोटिक फायर फाइटर्स को भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जो कि आग बुझाने का काम बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों ये एक तरीके का ऐसा छोटा सा रोबोट होता है जो कि कहीं भी बड़ी ही आसानी से चला जाएगा। इसके ऊपरी हिस्से पर दो नोजल्स लगी रहेंगी जिनकी डायरेक्शन को आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं। ये पूरी तरीके से रिमोट कंट्रोल ऑपरेटेड होता है, जिससे कि आप इसे दूर से कहीं पर भी भेजकर आग बुझाने का काम कर सकते हैं। हालांकि इसके होस पाइप फायर फाइटर्स के ट्रक के साथ कनेक्ट रहते हैं, जिससे कि इसे पानी की सप्लाई लगातार मिलती रहेगी। तो काफी कमाल की ये technology देखने को मिली है, जो कि हमारे फायर फाइटर्स की रिस्क को बहुत हद तक कम कर सकती है। Number third, wrap fire extinguisher. Normal अगर आप किसी भी फायर एक्सटिंग्विशर को देखेंगे तो वो साइज में काफी ज्यादा बड़े और भारी भरकम होते हैं, जिसे कि ज्यादातर इस्तेमाल करना काफी ज्यादा उलझा देने वाला होता है, जिस वजह से लोग इसे अपने घरों में रखना पसंद भी नहीं करते। लेकिन अगर आप अपने घर में सेफ्टी पर्पस किसी फायर एक्सटिंग्विशर को रखना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करता हूं इस फायर एक्सटिंग्विशर को। ये साइज में बेहद छोटा रहेगा, साथ ही इसे इस्तेमाल करना भी बहुत ईजी रहता है, जिसे कि आप डोमेस्टिक फायर से बचने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। वहीं दोस्तों ये fire extinguisher chemical powder release करता है, जो कि काफी इफेक्टिव होती है आग बुझाने के लिए। और आग बुझाने के बाद इसमें इंस्टेंट टेम्परेचर रिडक्शन भी होता है, जिससे कि जिस जगह पर आग लगी है उस जगह का टेम्परेचर भी तुरंत डाउन हो जाएगा, जिससे कि आप उसे इजीली टच भी कर सकते हैं। तो इस तरीके का फायर एक्सटिंग्विशर काफी इफेक्टिव रहेगा डोमेस्टिक फायर से बचने के लिए, जो कि घरों में इस्तेमाल करने के हिसाब से सेफ भी है। Number second, bridge hill car fire blanket. जिस भी जगह पर आग लगती है तो उस जगह का टेम्परेचर काफी तेजी से बढ़ता है और साथ ही साथ बहुत ज्यादा धुआं भी निकलता है, जिसे बचने के लिए इस तरीके के फायर रेजिस्टेंट ब्लैंकेट को इस्तेमाल किया जा सकता है। जिस भी जगह पर आग लग जाती है बस इस ब्लैंकेट को उस पर डालना होता है, जिससे कि ये ब्लैंकेट पूरी तरीके से धुएं और हीट को ब्लॉक कर देता है, जो कि काफी बेहतर रहेगा फायर फाइटर्स के लिए। इस ब्लैंकेट को बनाने के लिए ऐसे मटेरियल का इस्तेमाल किया है जो कि पूरी तरीके से फायर रेजिस्टेंट और साथ ही साथ हीट रेजिस्टेंट भी होता है, जिससे कि इस ब्लैंकेट को बार बार इस्तेमाल किया जा सकता है। तो काफी कमाल की technology देखने को मिल जाती है आपको इस तरीके के ब्लैंकेट में, जो कि आग से बचने के लिए काफी ज्यादा कारगर है। Number 1, EHang aerial fire fighting solutions. दोस्तों आजकल बहुत ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स बनती हैं जिनमें अगर आग लग जाती है तो बहुत ज्यादा मुश्किल होती है आग बुझाने में, क्योंकि ऐसे में फायर फाइटर्स को पहुंचने में बहुत ज्यादा दिक्कत होती है। तो वहां पर इस्तेमाल किया जा सकता है इस तरीके के ड्रोन को, जो कि इस काम में आपकी मदद करेगा। दोस्तों ये एक ऐसा मल्टी प्रोपेलर ड्रोन होता है जो कि बेहद पावरफुल रहेगा, जिसका इस्तेमाल अलग अलग तरीकों से आग बुझाने के लिए किया जा सकता है। इसमें एक छोटा लॉन्चर लगा होता है जो कि फायर एक्सटिंग्विशर को लॉन्च करता है और जैसे ही फायर एक्सटिंग्विशर एंटर करेगा तो थोड़ी देर बाद ये ब्लास्ट हो जाता है। और तो और दोस्तों इसका इस्तेमाल वाटर थ्रो और फॉर्म थ्रो करने के लिए भी किया जा सकता है, जिससे कि आग बुझाने में काफी मदद मिलेगी। ये एक तरीके से रिमोट कंट्रोल ड्रोन होगा, जिससे कि आप रिमोट की मदद से कंट्रोल कर पाएंगे। और साथ ही साथ इसमें सामने की तरफ एक कैमरा भी लगा होता है, जिससे कि आप लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं अपने कंप्यूटर पर कि ये क्या कर रहा है। तो दोस्तों बेहद एडवांस technology देखने को मिल गई है आपको इस बड़े से ड्रोन में, जो कि आज की तारीख में काफी यूजफुल होता है। तो कमेंट करके बताएगा कि आपको ये ड्रोन कैसा लगा है। वहीं इस वीडियो का सबसे बेहतरीन गैजेट आपके हिसाब से कौन सा रहा है, ये बात भी आप हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा।